हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सबको आसानी से क्लियर करने वाला हूं भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या। तो यहां पर आप गौर कीजिएगा, अगर आपको बीच में भी नहीं समझ आएगा ना तो आप इस वीडियो के नीचे कुछ भी लिखकर जा सकते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। गाइस यहां पर आप आसानी से देख पा रहे हैं अभाज्य संख्या, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं प्राइम नंबर्स। ओके, आगे मैंने लिख रखा है परिभाषा, वे सभी संख्याएं जो एक से कटे तथा खुद से कटे, गाइस उसे ही कहा जाता है अभाज्य संख्या। मतलब यहां पर जो भी संख्याएं आपको दिख रहे हैं ये सभी संख्याएं हमारे अभाज्य संख्या है। ये अभाज्य संख्या क्यों है? क्योंकि ये एक से कटेंगे तथा खुद से कटेंगे। यकीन नहीं हो रहा है ना, यहां पर आप गौर कीजिए। आसानी से हम बारी बारी समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। एग्जाम्पल के लिए मैंने ले रखा है यहाँ पर दो। अब दो में हम जैसे ही आपको क्या करना है, सबसे पहले दो में एक से भाग लगाना है, दो से फिर तीन से चार से, जैसे जैसे बढ़ते जाना है आपको, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें एक से भाग लगाना है। तो हम एक से भाग लगाएंगे अगर हम दो में, तो ये आसानी से रद्द हो जाएगा। रद्द हो जाने का मतलब ये कट जाएगा। और इसके बाद अगर हम दो से भाग लगाते हैं दो में, तो ये आसानी से कट जाएगा। यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं, यही कि दो हमारा एक से कट रहा है पूरा पूरा, इसके बाद दो से कट रहा है पूरा पूरा, मतलब ये एक से कट रहा है और खुद से कट रहा है। इसका मतलब हमारा दो क्या है, अभाज्य संख्या है। जी हाँ साथियों, दो हमारा क्या है, अभाज्य संख्या है। यहाँ पर एग्जाम्पल में मैंने ले रखा है और इसके बाद एग्जाम्पल के लिए मैं ले रहा हूँ तीन, ठीक है। यहाँ पर आप समझिए, इसे हम क्लियरली मिटका ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जरा सा हम मिटका ले रहे हैं, यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल के लिए अगला हम ले लेते हैं तीन। यहाँ पर तीन आपको दिख भी रहा होगा, यहाँ पर हम ले ले रहे हैं तीन। अब तीन में हम एक से भाग, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक से भाग लगाना है, इसके बाद आगे बढ़ते जाना है, ठीक है। तो तीन में जैसे ही अब हम एक से भाग लगाएंगे तो एक से तीन हमारा पूरा पूरा कट जाएगा, और दो से भाग लगाएंगे ना इसमें, तो भाई साहब तीन हमारा पूरा पूरा नहीं कटेगा, समझें। अब ये क्या से कटेगा, तो ये तीन से पूरा पूरा कट जाएगा। अब चार से लगाएंगे ना तो चार से ये नहीं कटेगा। तो भाई साहब यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं कि तीन जो है वो एक से कट रहा है और जितना था मतलब अपने आप से कट रहा है, यानी खुद से कट रहा है। इसका मतलब तीन हमारा क्या हो गया, अभाज्य संख्या।
क्या आपको हमारी आवाज़ समझ आ रहा है? गाइज यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक से कट रहा है और खुद से कट रहा है, इसका मतलब तीन हमारा क्या है, अभाज्य संख्या है। तो भाई साहब यहाँ पर जितने भी एग्जाम्पल मैंने लिया है ये सभी के सभी एक से कटेंगे और खुद से कटेंगे। संतानवे के आगे और भी होता है, आप आसानी से ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपको अभाज्य संख्या आ गया होगा तो आइए अब हम भाज्य संख्या को देख लेते हैं। गाइज यहाँ पर आप सब आसानी से देख पा रहे हैं भाज्य संख्या, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं कंपोजिट नंबर्स, ठीक है। यहाँ पर परिभाषा क्या है गौर कीजिए। यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं कि वे सभी संख्याएं जो एक से कटे, खुद से भी कटे तथा किसी और संख्या से भी कटे, गाइज उसे कहते हैं भाज्य संख्या। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, परिभाषा कह रहा है कि वे सभी संख्या जो एक से कटे और खुद से भी कटे तथा किसी और से भी कटे। गाइज यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर जैसे मैं मैंने ले रखा है चार छः आठ नौ दस बारह, इसके बाद आगे और भी आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं चार को देखता हूँ काट कर। अब गाइज हम चार में जैसे ही एक से भाग लगाएंगे तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, पूरा पूरा एक से रद्द हो जाएगा, यानी खत्म हो जाएगा, कट जाएगा। और दो से हम लगाएंगे तो ये दो से भी पूरा पूरा कट जाएगा। अब इसके बाद तीन से हम भाग लगाएंगे इसमें तो ये तीन से नहीं कटेगा, आप भाग लगाकर देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीन से नहीं कटेगा, अब कटेगा ये चार से, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं, यही देख पा रहे हैं कि ये एक से कट रहा है और इसके बाद ये खुद से कट रहा है, मतलब चार है, इसका मतलब चार पहले से था, ये चार से भी कट रहा है, यानी अपने आप से कट रहा है और साथ ही किसी और संख्या से कट रहा है, यानी दो से भी कट रहा है। इसका मतलब हमारा चार क्या है, भाज्य संख्या। परिभाषा से यही सिद्ध हो रहा है कि ये खुद से भी कट रहा है और एक से भी कट रहा है और किसी और संख्या से भी कट रहा है। तो परिभाषा में मैंने यही लिख रखा है भाई, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एग्जाम्पल के लिए हम अब समझते हैं छः। तो छः को अब हम समझते हैं, यहाँ पर इसे ज़रा सा हम क्लियरली इसको साफ कर ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम छः लेते हैं, अब छः लेते हैं, अब छः में जैसे ही एक से भाग लगाते हैं तो ये छः भी पूरा पूरा कट जाएगा, रद्द हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, ठीक है।
अब इसमें हम दो से भाग लगाएंगे तो दो से भी ये पूरा पूरा खत्म, रद्द हो जाएगा, ठीक है। अब हम तीन से लगाएंगे तो ये तीन से भी पूरा पूरा कट जाएगा। अब इसके बाद हम चार से लगाएंगे, ये चार से ये नहीं कटेगा भाई साहब, आप भाग लगाकर देखिएगा। अब यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं छः, अब ये पाँच से भी नहीं कटेगा और ये डायरेक्ट अब कटेगा छः से। तो यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं, यही देख पा रहे हैं कि एक से भी कट रहा है और दिया गया संख्या छः है, उससे अपने आप से भी कट रहा है, यानी ये खुद से भी कट रहा है भाई साहब, और साथ ही किसी और संख्या से कट रहा है, दो और तीन कोई और संख्या है ना। तो भाई साहब ये जो हमारा छः आपको दिख रहा है, ये छः हमारा क्या हो गया, भाज्य संख्या। भाज्य संख्या क्यों है? क्योंकि ये एक से भी कट रहा है और खुद से भी कट रहा है और साथ ही किसी और संख्या से भी कट रहा है, इसलिए ये हमारा क्या है, भाज्य संख्या है। गाइस यहाँ पर जो भी मैं एग्जाम्पल लिया हूँ ये सभी के सभी एक से कटेंगे और ये खुद से कटेंगे और इसके साथ साथ किसी और संख्या से भी कटेंगे, इसलिए ये हमारे सभी के सभी भाज्य संख्या है। तो क्या आपको भाज्य संख्या के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त हुआ? उम्मीद करता हूं कि जो भी मैं बताया हूं आपको वो आसानी से आ गया होगा। अगर आपको नहीं आया होगा तो आप इस वीडियो के नीचे गाली गलौज कुछ भी लिख देना, ठीक है। Bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।